नमस्कार, Jass Patiala Shahi Kitchen में आपका स्वागत है। आज हमने बनाए हैं Jarda Chawal। ये जो Jarda Chawal हैं ये मोस्टली त्योहारों के टाइम पे बनाए जाते हैं और आप जब इन चावलों को खाओगे तो आपको अपनी नानी दादी के द्वारा बनाए गए चावल ज़रूर आपको याद आएंगे, क्योंकि पुराने टाइम में इसी प्रकार से चावल बनाए जाते थे। तो आप इस प्रकार से चावल बनाओगे तो वही टेस्ट आपके हाथों में आएगा और ये आपके त्योहारों को चार चांद लगा देंगे। अगर आप एक बार इन चावलों को खाओगे तो आप बार-बार यही Jarda Chawal बना के खाना चाहोगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इन्हें। सबसे पहले मैंने गैस की फ्लेम को ऑन करके पतीले में मैंने डाल लिया है डेढ़ लीटर पानी और इसमें मैंने पाँच छः डाल दिए हैं लौंग। इसके बाद डाल दिए हैं दो हरी इलायची और हरी इलायची को मैंने इस प्रकार से खोल दिया है। तो इसमें एक तेज़ पत्ता डाल दिया है। तेज़ पत्ता डालने के बाद इसमें मैंने डाल दिया है अनानास फ्लावर और एक स्टिक डाल दी है दालचीनी की। और ये मैंने लिए हैं सेला चावल। ये जो चावल हैं Jarda Chawal, इन्हें मोस्टली सेला चावल से ही बनाया जाता है। तो इन्हें मैंने दो घंटे पहले भिगो के रख दिया था। आप इसे हमेशा दो घंटे पहले भिगो के रखिए, तभी आपके चावल ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनेंगे। और अब देखिए मैंने इसको थोड़ा सा हिला दिया। हिलाने के बाद मैं इनका पानी जो है वो ड्रेन कर दूंगी, इसमें साफ़ पानी रख डाल दूंगी। तो अब आप देख सकते हो कि पानी जो है वो तेज़ गर्म हो चुका है। तो इसमें मैंने डाल दिया ऑरेंज food colour और इसे अच्छे से हिला देंगे। एक बात का आपने ध्यान रखना है, जब भी आपने इसमें चावल डालने हैं पानी को जो है बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म होना चाहिए। आप ठंडे पानी में बिल्कुल भी चावल मत डालिए। तो अब मैंने इसमें एक चम्मच भर के डाल देना है देसी घी। तो ये जो चावल हैं देसी घी में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप चाहो तो आप इसमें कोई भी ऑयल डाल सकते हो, लेकिन आप ध्यान रखिए कि जिसमें से तेज़ गंध आती हो आप वो वाला ऑयल मत डालिए। तो अगर आप मेल्टेड देसी घी डाल रहे हो तो इसमें आप चार पाँच चम्मच घी के डालिए। तो अब देख सकते हो कि पानी में अच्छा बॉयल आ रहा है। तो मैंने गैस की फ्लेम को कर दिया है लो पे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चावल और इनका पानी ड्रेन कर दिया है। तो ध्यान रखिए जो इसमें पानी बचा होगा चावल में वो आपने इसमें नहीं डालना। और गैस की फ्लेम को मैंने कर दिया है हाई पे और इसे चम्मच के साथ हिला देंगे। हिलाने के बाद एक, इसमें एक अच्छा सा बॉयल आने देंगे। बॉयल आने के बाद इसे ढक के हमने दस मिनट के लिए पकाना है। हमने चावलों को पूरी तरह से नहीं पकाना, इसका जो कुकिंग प्रोसेस है हमने पचानवे परसेंट तक ही रखना है। पाँच परसेंट तक चावल थोड़े से कच्चे हों तभी ये चावल हमारे अच्छे पक्के तैयार होंगे। तो जब तक चावल अच्छी तरह से बॉयल हो रहे हैं तो मैं क्या कर रही हूँ कि अब ड्राई फ्रूट को काट के तैयार कर लेना है। ये मैंने लिए हैं पच्चीस काजू, इनको मैंने बीच में से काट लेना है, बारीक बारीक से नहीं काटना, इतना हमने ध्यान रखना है। और इसके बाद मैंने लिए हैं बीस बादाम। बादाम को भी मैंने इसी प्रकार से बीच में से काट लेना है। तो अब हमने क्या करना है कि बीस मैंने लिए हैं पिस्ताशियो, तो इन्हें भी बारीक से बीच में से इसी प्रकार से मैंने काट लेना है। और अब आप देख सकते हो कि ये जो चावल हैं अच्छे से पक चुके हैं, जितने हमें चाहिए थे बना पकाने के लिए। तो अब क्या करना है कि इनका जो पानी है वो हमने ड्रेन कर देना है। ये देखिए एक छलनी में मैंने इन्हें निकाल लिया है और 10 मिनट के लिए इसे रख देना है कि ये ठंडे हो जाएं। तो अब मैंने एक कढ़ाई ली है, कढ़ाई में मैंने डाल देना है चार चम्मच देसी घी। ये जो देसी घी है अगर आप मेल्टेड ले रहे हो तो आप एक कड़छी देसी घी की डालिए। तो अब इसमें मैं क्या करूँगी, सारे जो ड्राई फ्रूट है इनको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। और इसी में मैंने एक कटोरी ले ली है नारियल, सूखा नारियल, तो इसे भी बारीक से काट लिया है। तो अब हम इन ड्राई फ्रूट्स को हल्के हाथों से चलाते हुए क्रंची होने तक हमने फ्राई कर लेना है। तो अब ड्राई फ्रूट अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो इन्हें हम निकाल रहे हैं। इसके बाद मैंने एक कटोरी ली है किशमिश, इन्हें भी फ्राई कर लेना है। इन्हें हम बस हल्का सा ही चलाएंगे, इन्हें ज़्यादा फ्राई नहीं करना। अगर ये हार्ड हो गई तो ये कड़वी भी हो जाएंगी, तो इसलिए हमने बस इसमें डालना है और हल्के हाथों से हिलाया और हमने इसे निकाल लेना है। तो अब मैंने ये जो देसी घी है इसे निकालना नहीं है, इसी भी घी में मैं जो चावलों के लिए तड़का तैयार करूँगी। तो अब मैंने गैस की फ्लेम को लो पे कर दिया है और दो छोटी इलायची डाली है, इनका मैंने इसी प्रकार से मुंह खोल लिया। हमने इसे बारीक नहीं करना, इसी प्रकार से ही डालना है, साबुत ही छोटी इलायची को डालना है हमने। तो अब इसमें डाल देने हैं चावल। ये आप देख सकते हो कि कितने खिले खिले ये चावल बने हैं। हमें एक भी चावल जो है वो साथ में चिपका हुआ नज़र नहीं आएगा। तो अब मैंने क्या करना है कि 200 ग्राम इसमें शुगर डालनी है। मैंने 250 ग्राम चावल लिए थे, इसमें 200 ग्राम डाली है शुगर। अगर आप इसमें ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हो तो आप 250 ग्राम ही इसमें शुगर डाल सकते हो। तो इसे हल्के हाथों से हमने हिला देना है। हल्के हाथ अगर हम ज़्यादा दबा के इसे हिलाएंगे तो जो हमारे चावल हैं वो टूट जाएंगे। तो इसमें मैंने आधे ड्राई फ्रूट डाल देने हैं और आधे ड्राई फ्रूट मैंने रख लेने हैं, वो बाद में गार्निश के लिए काम आएंगे। तो इसे लिड लगा के पाँच सात मिनट के लिए पकाना है। तो अब गैस की फ्लेम को लो पे कर देना है। तो अब हो चुके हैं पाँच सात मिनट हो चुके हैं। ये देखिए इसमें बिल्कुल भी नीचे ना ही पानी है और सारे चावल बहुत ही खिले खिले बने हैं। इसे हल्के हाथों से फिर से हिलाएंगे ताकि ये चावल टूट ना जाएं।
तो अब गैस की फ्लेम को मैंने कर दिया है बंद। गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद मैंने इसे हल्के से फैला दिया है और मैंने फिर से लिड लगा के इसे पाँच मिनट के लिए रख दिया है। तो उसके बाद आप देख सकते हो कि फिर से मैं इसे हिला रही हूँ तो चावल बहुत ही अच्छे बन के तैयार हुए हैं। तो अब इसे मैं कर रही हूँ सर्व। मैंने एक बाउल लिया है, बाउल में मैं ये चावल डाल रही हूँ। तो अब मैंने चावलों को सर्व करके इसको गार्निश कर दिया, जो मैंने ड्राई फ्रूट बचा के रखे थे उसके साथ। तो अब मैंने इन चावलों को जो बचे हुए ड्राई फ्रूट थे उनके साथ गार्निश कर लिया है। सच में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चावल बने हैं। आप इन चावलों को बनाइए, खाइए और इंजॉय कीजिए। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। आप मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।